target with Ramesh sir में स्वागत है। uppsc mains 2022 update, uppsc mains 2022 पर संकट, परीक्षा होगी या नहीं, और UPPSC marksheet cut off नई नोटिस जारी। जी हाँ, मेडिकल ऑफिसर की आज यूपीपीएससी ने मार्क्स नोट, नई नोटिस जारी कर दी है। उसमें मार्क्स और कट ऑफ आप अपना रोल नंबर डाल के डेट ऑफ बर्थ डाल के देख सकते हैं। तो ये दो महत्वपूर्ण खबर यूपीपीएससी की खबरों पे हम लोग बात करेंगे। उससे पहले अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन ऑल पे प्रेस कर लें और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दें। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि यूपीपीएससी से कोई संबंधित कोई लेटेस्ट और ऑथेंटिक खबर आप मिस ना कर सकें। आइए चलते हैं, सबसे पहले बात करते हैं uppsc mains 2022 के संकट को लेकर के। आज बहुत बड़ी खबर ये हो गई है कि हाईकोर्ट ने यूपीपीएस, यूपीपीएससी के जो यूपीपीसीएस 2021 का जो प्री का परिणाम है उसको रद्द कर दिया है। उस रद्द करने के साथ साथ उसने ये भी कहा है कि पूरा परिणाम रिवाइज होगा, फिर से जारी होगा। 5% आरक्षण जो पूर्व सैनिक है उनको 5% आरक्षण दे लागू करने के बाद जो परिणाम बनेगा उसको जारी करना होगा। तो पूरा रिजल्ट फाइनली अपडेट होगा। तो उससे ये है कि 2021 का जो प्री का परिणाम है वो भी ख़त्म, और उसके बाद मेंस वो भी ख़त्म, इंटरव्यू तो 5 तारीख तक हो रहे थे उसका भी ख़त्म फिलहाल। और उसके सर, आयोग के सामने दो ऑप्शन और भी हैं, या तो वो एक ऑप्शन और भी है इसके अलावा दो ही ऑप्शन है। सबसे पहला ऑप्शन या तो वो सीनियर कोर्ट में जाए या डबल बेंच में जाए, और, और या दूसरा ऑप्शन ये है कि पूरे रिजल्ट को रिवाइज करे। फिलहाल यूपीपीएससी की तरफ से कोई आधिकारिक घोषणा अभी नहीं की गई है कि क्या पूरा result रिवाइज, रिवाइज होगा प्री मेंस इंटरव्यू तक का, या फिर जो छात्र इंटरव्यू दे चुके हैं, मेंस दे चुके हैं, क्लियर कर चुके हैं, उनको, उनके बारे में कोई नई रणनीति है आयोग की, ऐसा कुछ अभी ऑथेंटिक रूप से घोषणा नहीं की है। फिलहाल अब छात्रों के मन में, जो यूपीपीएससी के जो छात्र हैं उनके मन में ये संकट आ गया कि क्या सही समय पर 2022 का मेंस हो पाएगा या नहीं हो पाएगा। इस पर संकट के बादल गहरा गए हैं, क्योंकि अगर फिर से रिवाइज करना होगा रिजल्ट तो आप समझ लीजिए कि ब-, काफ़ी समय लगेगा, काफ़ी लंबी प्रक्रिया है, बड़ी जटिल प्रक्रिया है। तो उससे मेंस तो 100% टल जाएगा, मेंस की डेट फिर आगे ही जाएगी, आगे ही मेंस हो पाएगा। फिलहाल देखते हैं क्या करती है नहीं, नहीं ये आयोग क्या करता है। आधिकारिक घोषणा का हमें इंतज़ार है, आपको भी इंतज़ार है। और दूसरी महत्वपूर्ण अपडेट है UPPSC marksheet cut off and नई नोटिस। तो आज फाइनली यूपीपीएससी ने मेडिकल ऑफिसर की जो कट ऑफ है और मार्कशीट है वो जारी कर दी है, उसकी नोटिस भी जारी कर दी है। आइए देख लेते हैं। ये मेडिकल ऑफिसर चिकित्सा विभाग में जो है, चिकित्सा डिपार्टमेंट में मेडिकल ऑफिसर, रीडर, जरहट, ये 3 पद हैं, इनकी विज्ञापन संख्याएं हैं, इनके नोटिस बाकायदा जारी कर दी है 3 अगस्त को।
ये उक्त पदों के साक्षात्कार में उपस्थित अभ्यर्थियों के प्राप्तांक एवं कट ऑफ अंक अंक आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध हैं और कब तक उपलब्ध रहेंगे ये भी देख लीजिए। चार अगस्त से दस अगस्त तक उपलब्ध रहेंगे। अतः अभ्यर्थीगण अपना अनुक्रमांक और जन्मतिथि के आधार पर प्राप्तांक और कट ऑफ, अनुक्रमांक और जन्मतिथि के आधार पर प्राप्तांक और कट ऑफ अंक अवलोकित प्राप्त कर सकते हैं। इस संबंध में सूचित किया जाता है कि उक्त सीधी भर्ती के परिणाम के संबंध में सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 यानी आरटीआई आरटीआई को आप नहीं कर सकते, कोई भी ऐसा आरटीआई नहीं कर सकते, प्रार्थना पत्र नहीं दे सकते जिससे प्रार्थना पत्र स्वीकार नहीं किए जाएंगे और ना ही उन पर कोई विचार किया जाएगा। मतलब आरटीआई को स्वीकार नहीं किया जाएगा। जो भी है यही संकट पैदा करता है आयोग को लेकर के, यही संकट, क्योंकि इसकी जो कार्य कार्यशैली में वो पारदर्शिता नहीं है, इसी को लेकर के संकट खड़ा होता है और उसी की भेंट चढ़ गया ये परिणाम 2022 2021 का जो प्री का परिणाम है, पूरी पूरी चयन प्रक्रिया इसी की भेंट चढ़ गई। तो ये रही अभी तक की जो भी यूपीपीएससी की लेटेस्ट खबरें आ रही हैं उन उनकी रही ये लेटेस्ट अपडेट। ऐसे ऑथेंटिक अपडेट पाने के लिए चैनल से जुड़े रहिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।